हेलो दोस्तों, वेलकम टू IFAS. आज टीचर्स डे के स्पेशल ओकेजन पे एक Scholarship टेस्ट आप सबके लिए यहाँ पे हमने रखा है और इस Scholarship टेस्ट को आप कैसे अपीयर कर सकते हो ये मैं इस वीडियो में आपको बताना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना है IFAS के ऐप में। अगर आपने ऐप में कोई रजिस्टर्ड अकाउंट क्रिएट नहीं किया है तो अकाउंट क्रिएट कर लो। आ, जो फ्री कोर्सेज एक आपका एक्टिवेट हो जाएगा वहाँ पे। और अगर आपका कोई भी पेड कोर्सेज में एडमिशन है तो आपको दूसरा एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा, दूसरे अकाउंट से रजिस्टर करना पड़ेगा जहाँ पे फ्री कोर्सेज दिख सकें। ठीक है, तो आ, शुरू करते हैं कि एक बार आपने रजिस्ट्रेशन में चले गए, यहाँ पे first name, last name, user name, password ये सब एंटर कर दो। आपका जो भी सब्जेक्ट है, जैसे Chemical Science है, लाइफ साइंस है, मैथमेटिकल साइंस है, फिजिकल साइंस है, कोई भी सब्जेक्ट, आपका जो भी सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। याद रखिए Chemical Science अगर आपने सिलेक्ट किया तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको केमिकल साइंसेस का CSIR NET का कोर्स दिखेगा। ठीक है, ये ऐसा एक फ्री कोर्स आपको वहाँ पे लॉगिन करने के बाद दिखाई देंगे। ठीक है, Chemical Science सिलेक्ट करोगे तो Chemical Science दिखेगा, लाइफ साइंस करोगे तो लाइफ साइंस दिखेगा, मैथमेटिकल साइंस करोगे तो मैथमेटिकल साइंस दिखेगा और फिजिकल साइंस करोगे तो फिजिकल साइंस करेगा दिखेगा। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको जाना है यहाँ पे लॉगिन करने के बाद CSIR NET chemical sciences course select करने के बाद आपको वहाँ पे सामने ही प्ले विन लर्न ये ऑप्शन दिखाई देगा। ठीक है, यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे पहला ही ऑप्शन Scholarship टेस्ट का नजर आएगा। ठीक है, ये पहला ही ऑप्शन Scholarship टेस्ट का है, यहाँ पे जाके आप Scholarship टेस्ट दे सकते हो। ठीक है, ये ऑरेंज कलर का बटन है जहाँ पे टेस्ट लिखा है, ये इस बटन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, test contains questions to clear all your concepts, all the best, and यहाँ पे स्टार्ट करना है। स्टार्ट करोगे तो टेस्ट आपका यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, जनरल एप्टीट्यूड के यहाँ पे पार्ट ए, पार्ट बी और वैसे ही पार्ट सी भी आपको दिखेगा। एक एक क्वेश्चन करते जाना है। प्रीवियस क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाने के लिए ये भी है। ठीक है, तो इस तरह से आप ये टेस्ट अपीयर कर सकते हो। ठीक है, मैं फिर से एक बार बता देता हूँ क्विकली। IFAS का ऐप डाउनलोड करो, यहाँ पे अकाउंट क्रिएट करो अगर नहीं है तो। अगर आपका किसी पेड कोर्स में एडमिशन है तो आपको एक न्यू अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। आ, उसमें आपके सारे डिटेल्स ऐड कर दो, आपका जो भी सब्जेक्ट है सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लो, CSIR NET chemical sciences में चले जाओ या जो भी आपका सब्जेक्ट है CSIR NET physical, life या मैथमेटिकल साइंसेज, वहाँ पे चले जाओ। उसके बाद आपको प्ले विन लर्न ये ऑप्शन सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको Scholarship टेस्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है और उसके बाद आप ये टेस्ट अपीयर कर सकते हो। ठीक है, स्टार्ट करना है और ये टेस्ट आपको यहाँ पे दिखेगा। ऑलराइट, बहुत ही सिंपल सा प्रोसीजर है आ, और बहुत ही आसानी से आप ये टेस्ट दे भी पाओगे। बहुत अच्छा रिवीजन भी होगा आपका, बहुत अच्छा प्रैक्टिस भी आपको मिलेगा इस आने वाले CSIR NET के एग्ज़ाम के लिए। तो टीचर्स डे के इस ओकेजन पे आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं and all the best for the test. Happy learning.